नमस्कार दोस्तों स्वागे थे आपका हमारे यूटूब चैनल पे सात्यों आज हम इस वीडियो में जानने वाले मेडिल स्कूल टीचर एलिजबिल्टी टेस्ट 28 फरवरी 2019 के सात्यों इसमें हम सामाजी बिग जान के कोश्चनों को डिस्स करेंगे सोसल साइंस में प्रिवि टेलिग्राम चैनल को जोईन करके हमारी इस पीडियव को डाउनलोड कर सकते हैं तो हम सात्यों बिना स्किप किये चलते हैं इसके पेपर को सॉल करते हैं कि कौन-कौन से महतपूर कोश्चनों को जानेंगे कि कौन-कौन से सोसल साइंस में आपकी एसस्ट्री में पूछे ग जो भारत में इकिवल एक समुधा है यह कौश्चना आपके सामने लिखा हुआ है यह आपको बताना कि इन सभी में से कौन-कहा था पहला नंबर लिखा हुआ के अब्दुल्कलाम aisat E नमबर आपका KM मुनसी C नमबर आपका लिखा हुआ यंकन और D नमबर आपका लिखा हुआ सरदार वल्लब भाई पटेल ठीक है आपको साथियो इसका answer पता है तो हमें comment करके जरूर बताईए और आप लंबे comment करके जरूर पताईए साथियो और इसके पहले आपकी वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारे playlist के माद्यम से हमारे इसके पहले की वीडियो को देख सकते हैं तो इसका सही उत्तर होगा साथियो इसका करक्ट answer होगा सरदार वल्लब भाई पटेल ठीक है हम चलते हैं अपने second number question पे second number question आपके सामने दिखरा होगा कि माइक्रो teaching जो है वो सुच में सिक्धान का एक चक्र है ठीक है माइक्रो teaching का circle क्या होता है साथियो आपके सामने एक option लिखा हुआ है कि योजना प्रतिपूष्टी सिक्षण और पुनर प्रतिपूष्टी ठीक है इसके बश्चा पुनर प्रतिपूष्टी पुनर प्रतिपूष्टी ठीक है ठीक है, माइक्रो टीचिंग का ये सरकल होता है सात्यू, करेक्ट एंसर हो जाएगा, हम चलते हैं अपने थार्ड नंबर कोश्चन की ओर, और थार्ड नंबर कोश्चन हमारे साम लिखा हुआ, पर योजना विधी का प्रतिवादक होता है, ठीक है, आपका ये अप्शन लिख इसका करेक्ट एंसर होगा, हम चलते हैं अपने फूर्थ नंबर कोश्चन पे, कि 1564 में समराट असो, 1865 में, 1864 में सात्यू, समराट अकबर ने निनलखित में से किस भेदभाव को समाप्त कर दिया था, तो जजिया इसका सहुत्तर होगा, 1564 में सात्यू, अकबर ने जजिय जैसे कर को क्या किया था, समाप्त कर दिया था, इसका सहुत्तर होगा, ठीक है, हम चलते हैं अपने पाच्वे नंबर कोश्चन पे, पाच्वे नंबर कोश्चन है, कि निनलखित मेलों पर विचार करना है, इन में से आपको बताना है कि इसका सहुत्तर क्या होगा, ठीक है, पहला लिखा हुआ अश्ट परधान इन सभी में से क्या होगा साथियो ठीक है B नमबर लिखा हुआ अश्ट दिक C नमबर लिखा हुआ है नौरतन और D नमबर लिखा हुआ है इस्थानी स्वा सरकार ठीक है इन सही में से सही क्या होगा साथियो तो आपको बताना कि इसमें से क्या होगा ठीक है तो पहला इसका option लिखा हुआ है कि साथियो कि केवल एक दो और चार इसका सही उत्तर है केवल एक और तीन सही है केवल एक दो तीन सही है या सब सही है ठीक है तो इसका जो सही उत्तर होगा साथियो केवल एक दो और चार सही ह इसका correct answer होगा, आपसा नमबर आपका A, सही उत्तर है, ठीक है, निर सावाल पर चलते हैं, 6 नमबर कोश्चान हमारे साम लिखा हुआ है, कि निमनलखित सासको का, उनकी राजधानियों का मिलान करें, पहला नमबर लिखा हुआ है, कि मौरी, ठीक है, मौरी की राजधानी क्या ठीक है, ठीक है, तो इसका उत्तर क्या होगा, आपको बताना है, कि मौरी समराज की राजधानी कहां थी, तो इसके उत्तर क्यों चलते हैं, और इसका उत्तर सात्यों हो जाएगा, आपसा नमबर आपका, यह correct answer होगा, ठीक है, इसका से उत्तर होगा, पहले कहो जाएगा, लव वन्स की राजधानी जो वो कांची हो जाएगी चालू के वन्स की राजधानी बदामी और कुसार वन्स की मतुरा इसका सहुत्तर है साथ यू हम चलते हैं अपने साथ नमबर कोश्चन पर डैस किसी भी छेत्र में छात्र के प्रदर्शन की आवलंकन के लिए बनाया गया इस्टोरिंग टूल है जिसमें पाठिकरम विसे पाठिचर्चा संबंधी गतिवीधियों और सामाजिक इवं व्यक्तिगत गुड़ सामेल है इसका सहुत्तर होगा सात्यों इन चारों में से करेक्टर अंसर होगा रुबिक इसका करेक्टर अंसर है ठीक है हम चलते हैं अप सात्यों इस्ट इंडिया कंपणी को समाप्त कर दिया गया नेक्स्ट अवाल पर चलते हैं नौ नमबर कोश्चन है कि चंजरात्मक संजनात्मक डोमेन में अधिगम का निमनलिखित अस्तर कौन सा होता है तो सात्यों पहला लिखा हुआ है जान वी नमबर लिखा हुआ समच सीनम्बर सिर्जन और दिनम्बर आपका अनूप योग तो सात्यों जो आपका संजनात्मक डोमेन का अधिगम स्तर होता हुआ जान होता इसका करेक्ट अंसर होगा आपसा नमबर आपका ए नौलेज इसका सहूत्तर है 10 number question पे चलते हैं कि plus plan की वकालत किसके द्वारा की जाती है ठीक है तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका हो जाएगा M.N. Royce का सही उत्तर है साती हो correct answer होगा आपसा number आपका 4 सही उत्तर है साती हो चलते हैं अपने ने सवाल पे और एक जारा नमबर कोश्चन है सही कर्थन का चैयन करें ठीक है पहला लिखा हुआ है कि चमपानन सत्या ग्रह जो है मात्मा गाधी के नेतिर्थ में पहला सभी ने अभयंग्या अंदोलन हुआ बेनमबर लिखा हुआ है कि यह सत्या ग्रह उत्तर बिहार के आपको एंसर पता है तो हमें कमेंड करके सात्यों जरूर बताईए इसका सही उत्तर होगा एक और दो दोनों सही है सात्यों ठीक है हम चलते हैं अपने बारा नमबर कोश्चन पर कि सही उत्तराष्ट माना उधिकार जो आयोग की स्थापना कब हुई थी तो उनईस सो चैः इसका सही उत्तर होगा सात्यों ठीक है उनईस सो चैया आपसा नमबर आपका एक और दोनसर होगा 13 नमबर कोश्चन आपके साल लिखा हुआ है कि भार्थी रिजर्वेंग की इस थापना किस वर्स में की गई तो इसका सही उत्तर होगा समराठ असोग के लिए प्रियोग में ली गई उपादी जो है देव नाभ की ये प्रिये देस्टी ये का अर्थ निगाला तो इसका सहुत्तर होगा जेम्स प्लेपेक इसका करेक्टर एंसर होगा आपता नंबर आपका थार इसका सहुत्तर है ठीक है हम चलते हैं अपने पंद भान मंतरी की सिफारिस पर कारेकाल समावत होने से पहले ही लोगसभा को भंग करने की सकती जो वो किसके पास है राश्ट पती बी नंबर अध्यक्ष मंत्री मंडल या सरवोचेनाल है तो साथियो इसका जो सहुत्तर होगा वो आपका हो जाएगा राश्ट पती आपसा नंबर कोश्चन है कि राज जी का सब्तांग सिध्धान तो जो निमनलखित में से किस गरंत द्वारा इस्थापित किया जाता है तो अर्थसास इसका सहुत्तर है आपसा नंबर आपका सेकेंड इसका सहुत्तर होगा साथियो इन चारों में से सहुत्तर होगा अर्थसास ठी हैं भारत सरकार के कि अधनियम की इताथ अनुचित ब्यापार प्रसाओं में सामिल किया गया है तो इसका जो सहुत्तर होगा वह आज हो जाएगा साथ हम चलते हैं अपने सवाल पर 20 नंबर कोश्चिन हमारे सामिल लेखा हुआ कि कि वंस की तहत मतूरा कला बिद्ध्याले सम्रिध्ध हुआ तो इसका सहुत्तर होगा कुछाण इसका सहुत्तर है साती हुँ ठीक है एक इस नंबर कोश्चिन पर चलते हैं कि कि सिब्यक्ति को अपने मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए सर्वोच्चे नयाले या उच्चे नयाले में पहुँचने का अधिगार है क्योंकि वे आपका सहुत्तर होगा नयायुचिक इसका सहुत्तर है ठीक है आपसा आपको निखिकिये निती संकलन यूदय इसका सहुत्तर है ठीक है हम चलते हैं अपने तेस नंबर कोश्चन पर कि भारत मे पंचायत राज्य पृणाली को अपनामें वाला पहला राजिक ऑन्सा था k्षै तो आपको बताना है कि पंचायती राज्य पृणाली को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है पहला लिखए हुआ महाराष्ट मधप्रदेस राजस्थान और और या आंदर प्रदेस इसका सहुत्तर हो और 24 नमबर खोशन है निम्दलखित में से क्या परिचर्चा विधी का एक चरत नहीं है आपका A उप्सन है एक परिचर्चा के संकलन के लिए जिम्मिदारियों का आवंटन B नमबर आपका समस्या को हल करने के तरीके खोचने के लिए मिलन काम करना C नमबर लिखा हुआ है कि सामान रूची और महत्यू की समस्या का पता लगाना और परिभासित करना और समस्या का अंतिम हल प्रजात करना तो इसका सहुत्तर होगा आपसनमबर आपका 4 इसका सहुत्तर होगा साथियो समस्या का अंतिम हल जात करना इसका सहुत्तर है हम चलते हैं हमने 25 नमबर कुश्चन पे कि किस वेद में गात्री मंत सामिल है तो रिग वेद इसका सहुतर होगा सात्यों इसका करेक्टर अंसर हो जाएगा 26 नमबर कुश्चन पे चलते हैं इंडो युनानियों के अध्यन के लिए सबसे मातपूर प्रात्मिक स्वरूत कौन सा है तो सिखे इसका करक्टर अंसर होगा सात्यों 27 नमबर कुश्चन पे चलते हैं कि निमनलखित में से कौन सा संयोजन जो है जनसंख्या कि दिष्टी में मातपूर भूमक्या निभाता है तो इसका जो सहुत्तर होगा निमनमित्यूदर और उच जर्मस्तर इसका सहुत्तर होगा सात्यों 28 नमबर कुश्चन पर चलते हैं, निमनलखित में से उत्तेजक बुद्धी प्रश्ण की पहचान करें, तो साथियो इसका जो सहुत्तर होगा वो आपका हो जाएगा देशों में वनु की रक्षा के लिए, आप क्या सुझाओ देंगे इसका सहुत्तर होगा, ठीक है, 29 नमबर को देजित करना, पिछले एक जान को परिक्षण करना, तो इसका जो सहुत्तर होगा, वो आपका हो जाएगा साथियो, सुवाध्यान को बढ़ावा देना, इसका सहुत्तर है, ठीक है, हम चलते हैं, अपने तीस नमबर कुश्चन पे, निमनलखित में से कौन सा ग्रंथ हो इसका सहुत्तर होगा, यह याद रखने वाला एक दस्तावेज है, इसका सहुत्तर होगा, यह आपका लागू नहीं करता है, इसको याद नहीं किया जाता, इसको समझा जाता है, 32 नमबर कुश्चन पे चलते हैं, कि एक बच्चे की गहरी का थिनाई हल करने के इस्तित में संदर्व में, उसके बिषय के सभी अनिवारे सुचना एकत्र करके, तकनिक निमनलकित में से क्या होगा, ठीक है, आपसन ए है इसको याद आपका, बी नमबर आपका लिखा हूँ है, प्रजुरात्मा कद्य, गुडात्मा कद्य, अर्ध प्रयोगिक सर्थ, इसका सहुत्तर होगा, ब्यक्तिकत, अध्यान इसका सहुत्तर होगा, साति हो, ठीक है, हम चलते हैं, अपने 33 नमबर कुश्चन पे, स्वेध क इसका सहुत्तर होगा, स्वेध क्रांती जो है, साति हो, दूध से सम्बंदित है, 34 नमबर कुश्चन है, कि इस आंदोलन के थाथ, अमेर जमिनदारों या किसानों की भूमिहिन लोगों को जमिन एक टुकड़ा दान करने के लिए कहा गया, तो इसका सहुत्तर होगा, प्राकृतिक गैस, इसका सहुत्तर उर्जा का जो परापरिंग सुरोथ है, वो आपका हो जाएगा, प्राकृतिक गैस, ठीक है, हम चलते अपने 36 नमबर कुश्चन पर कि विधिय को कानून में अधिनियक्त करने में किसकी सहमती आवश्यक है, तो राष्टपती इसका सहु इसका सही उत्तर हो जाएगा, 37 नमबर कुश्चन पर चलते कि कि आयोग में इस बात पर जोर दिया गया कि आधुनिक दुनिया के विधी सामाजिक संस्कृति और समस्चाओं को हल करने के लिए समाजिक विकजान दुनिया, आधुनिक दुनिया के अपचारिक और अनपचा सम्धान के रूप में चित्रत किया जाता है तो इसका सही उत्तर होगा, पृतु सत्ता मत्मक इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, हिजाब सा नमबर आपका A करेक्ट एंसर है, हम चलते हैं अपने 49 नमबर कुश्चन पर, 49 नमबर कुश्चन है कि सम्धान में मौलिक अधिकारो को, डैस, द्वारा सब्य दुनिया के साथ समझाता है, हमारे लोगों के लिए परतिक्जा के रूप में अवारिच किया जाता है, तो इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, तो ये थे साती हमारे महतपूर, 40 कुश्चन, आपको वीडियो कैसे लगी, हमें कमेंट करके जोरूर ब सब्सक्राइब कर लें, इसी तरीके से महतपूर वीडियो देखने के लिए मिलते हम नेस्ट वीडियो में, तक तक की बने रहिए, धन्यवाद